हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल the exam Tak पे। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग Bihar पुलिस का री एग्जाम जो कि अगस्त के महीने में होने वाले हैं, इसके लिए हम लोग platform का वॉल्यूम टू का जो प्रैक्टिस सीट है, टोटल इसमें जो है सत्ताईस प्रैक्टिस सीट है और आज के इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस सीट नंबर बारह को कवर करने वाले हैं। इससे पहले हमने जो है ऑलरेडी प्रैक्टिस सीट नंबर एक से ग्यारह तक करा दिया है। अगर आप लोग अभी तक नहीं देखें तो चैनल की प्लेलिस्ट या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से जो आप लोग प्रैक्टिस सेट नंबर एक से ग्यारह तक देख सकते हैं। और इसमें जो प्रैक्टिस सेट है टोटल सौ क्वेश्चन है और सभी क्वेश्चन को हम लोग डिटेल के साथ कवर कराने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। और ये जो प्रैक्टिस सेट होने वाला आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप लोग जो है शुरू से अंत तक वीडियो में बने रहिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। फ्रेंड, आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग Bihar के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग जो है मेरे चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही जो है बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस पर जितने भी वीडियो अपलोड किए जाएं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड, आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि उत्पादन की दृष्टि से भारत का प्रमुख खाद्यान्न है। उत्पादन की दृष्टि से बात करें तो भारत का प्रमुख खाद्यान्न जो है ये चावल है। चावल ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और चावल का जन्म जो है ये चीन को माना जाता है। चावल जो कि दक्षिण पूर्वी एशिया का मुख्य खाद्यान्न फसल है और विश्व का मुख्य खाद्यान्न फसल जो कि गेहूं है। गेहूं में भारत जो है ये दूसरे स्थान पे आता है। भारत जो है दूसरे स्थान पे गेहूं में आता है। मक्का जो कि भारत में पुर्तगाली द्वारा लाया गया था और भारत में सर्वाधिक चावल जो कि पश्चिम बंगाल में होता है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। और फ्रेंड, अगर आप लोगों को जिस भी क्वेश्चन का आंसर पता हो आप लोग उसका जवाब जो है कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। अगला, निम्नलिखित में से किस कटिबंध पर वर्ष में कम से कम जो है एक बार दिन अथवा जो है रात्रि की लंबाई जो चौबीस घंटे की अवधि की होती है? ये जो होती है ये शीतोष्ण कटिबंध पे होती है। शीतोष्ण कटिबंध ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और पृथ्वी द्वारा परिक्रमण सूर्य का किया जाता है, जिस कारण जो है ऋतु परिवर्तन होता है। पृथ्वी का घूर्णन गति के कारण जो है दिन एवं रात होते हैं। बाईस दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में और इक्कीस जून को जो है उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। तेईस सितंबर और इक्कीस मार्च को जो है संपूर्ण पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं। अगला कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक जो है खनिज संसाधन पाए जाते हैं? सर्वाधिक सर्वाधिक की बात करें तो ये जो झारखंड में खनिज संसाधन पाए जाते हैं। झारखंड ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और भारत में सर्वाधिक समृद्धि क्षेत्र दामोदर घाटी क्षेत्र को माना जाता है। धारवाड़ क्षेत्र जो कि कर्नाटक में, यहाँ भी जो है भारत में खनिज संसाधनों की समृद्धि क्षेत्र है। और भारत में कोयला मुख्यतः जो है गोंडवाना युग का है। अगला है कि किस केंद्र शासित प्रदेश में चिकरी लकड़ी शिल्प और मुस्कबोदजी चावल इसे जो है जीआई टैग मिला है। ये जीआई टैग जो मिला है ये जम्मू कश्मीर को मिला है। जम्मू कश्मीर ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एच टू एस के ज्यामितीय तथा ध्रुवीय आघूर्ण होगा।
इसका ज्यामितीय तथा ध्रुवीय आघूर्ण जो होगा ये होगा कोणीय अथवा जो है कोणीय तथा जो है ये अशून्य होगा। इसमें ज्यामितीय जो होगा ये कोणीय होगा और ध्रुवीय आघूर्ण जो कि अशून्य होगा। जब दो परमाणु की विद्युत ऋणात्मकता के बीच जो है अंतर हो तब जो है ये बंधन ध्रुवीय संयोजन होगी, और जब दो परमाणु के विद्युत ऋणात्मकता के बीच अंतर जो है शून्य के बराबर होगा तो यह जो है सहसंयोजी बंधन बनेगा। तो एच टू एस एक जो है अपकारक है जो कि इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है। ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला है इंग्लिश का प्रश्न है, find out the parts of speech of the word fast. इसमें क्वेश्चन है कि he kept the fast for a week, he kept the fast for a week. Fast इसमें देखना है, फास्ट शब्द का प्रयोग जो है ये मेन वर्ब के बाद होता है, तब जो है एडवर्ब का कार्य करता है, और किसी नाउन के पहले होने पर जो है ये एडजेक्टिव का कार्य करता है। इस वाक्य में जो है नाउन के रूप में प्रयोग हुआ है क्योंकि इसके पहले जो है द का प्रयोग हुआ है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ये नाउन हो जाएगा। ये जो है नाउन के रूप में प्रयोग किया गया है क्योंकि इसके पहले द लगा हुआ है। अगला प्रश्न है कि fill in the blanks with suitable word. इसमें खाली स्थान में कौन सा वर्ड जो है ये सुटेबल कर रहा है, भरना है। इसमें जो है सब्जेक्ट के रूप में फिजिक्स को चुना जाएगा, फिजिक्स ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। Physics is my favourite subject. अगला है कि choose the correct suffix to form a complete word. इसमें सफिक्स चुना है, इसे कंप्लीट वर्ड बनाना है। इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा इंटर, इसका राइट आंसर इंटरप्शन हो जाएगा। इंटरप्शन यानी ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंटरप्ट से जो है इंटरप्शन बनेगा। अगला है इंटरप्शन मतलब होता है बाधा या फिर व्यवधान। अगला कि fill in the blanks with suitable pronoun. Pronoun को भरना है इसमें। फर्स्ट में जो आएगा, फर्स्ट में आएगा ये, फर्स्ट में भराएगा जो कि you, you and you he and I have to visit the exhibition. तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला चेंज एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। He was caught red handed by me. इसका जो एक्टिव वॉइस होगा, ये एक्टिव वॉइस होगा इसका I caught him red handed. अगला है कि भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम जो कि 1904, इसमें जो है किस वायसराय के प्रमुख प्रभुत्व के में जो है ये पारित किया गया था। ये जो पारित किया गया था ये लॉर्ड कर्जन के समय पारित किया गया था। लॉर्ड कर्जन ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसे जो है विश्वविद्यालय पर सरकार नियंत्रण बढ़ गया था। लॉर्ड कर्जन जो कि 1899 से 1905 के समय बंगाल का सांप्रदायिकता के आधार पर विभाजन कर दिया गया और बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था, जो कि भारत में अखिल भारतीय स्तर का प्रथम आंदोलन था। और लॉर्ड कर्जन के समय में जो है प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम 1904 में लाया गया था। 1905 में जो है बंगाल विभाजन हुआ था और कर्जन के समय ही जो है 1905 में रेलवे बोर्ड की स्थापना हुई थी। लॉर्ड लिटन के काल में जो है दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था और लॉर्ड लिटन जो कि 1876 से अठारह सौ अस्सी तक इस इनका जो, जो था ये वायसराय रहे थे। लॉर्ड रिपन जो कि अठारह सौ इक्यासी में प्रथम कारखाना एक्ट लाया गया। लॉर्ड रिपन के समय जो है अठारह सौ इक्यासी में नियमित जनगणना जो है ये शुरू की गई थी। भारत में जनगणना कार्य सर्वप्रथम जो है अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के समय में शुरू किया गया था। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से मोर मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगला है कि निम्न में से कौन सा जो है Bihar का राजकीय प्रतीक नहीं है। राजकीय प्रतीक की बात करें तो Bihar का राजकीय प्रतीक जो है ये है राजकीय वृक्ष पीपल, राजकीय पुष्प गेंदा, राजकीय पक्षी गौरैया। और राजकीय नदी की बात करें तो राजकीय नदी जो है ये गंगा नहीं है। गंगा नदी जो कि भारत का राष्ट्रीय नदी है, तो यहाँ पे Bihar का दिया हुआ है, तो ये ऑप्शन जो है ये नहीं में सही हो जाएगा। और ये जो है गंगा नदी, इसे जो दो हज़ार आठ में राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया। और गंगा नदी जो कि Bihar से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी है। Bihar से गंगा जो है ये 445 किलोमीटर की यात्रा यानी दूरी तय करती है। गंगा नदी Bihar के जो है टोटल बारह जिलों से होकर गुजरती है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, आवर्त सारणी के वर्ग एक के तत्व हैं। आवर्त सारणी के वर्ग एक की बात करें तो वर्ग एक के जो तत्व हैं ये क्षार क्षार धातुएं हैं। क्षार धातुएं ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और वर्ग एक से जो है लेकर सात तक के उपवर्गों जो कि ए और बी में बटे हैं। इस प्रकार उपवर्गों सहित जो है कुल वर्गों की संख्या ये अट्ठारह है, जो कि आधुनिक आवर्त सारणी में बताया गया है। आवर्त सारणी मेंडलीफ ने जो है अठारह सौ उनहत्तर में बनाया, जो कि अठारह सौ बहत्तर में सर्वप्रथम प्रकाशित हुआ था। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला ऑस्कर अवार्ड समारोह दो हज़ार तेईस, इसमें जो किस फिल्म ने सात पुरस्कार जीते हैं? सात पुरस्कार जो है ये everything everywhere all at once, इसके द्वारा जो है ऑस्कर अवार्ड समारोह दो हज़ार तेईस में सात फिल्म पुरस्कार जीता गया है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ऑस्कर अवार्ड समारोह दो हज़ार तेईस में जो है मिशेल ओह वर्ष दो हज़ार दो के बाद जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का ऑस्कर अवार्ड जीतने वाली दूसरी अश्वेत महिला बनी है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला, महासागरों में ज्वार भाटा को उत्पत्ति के क्या कारण है? महासागरों में ज्वार भाटा के उत्पत्ति का मुख्य कारण है, इसका कारण मुख्य है कि सूर्य और चंद्रमा की संयुक्त प्रभाव, इससे जो है महासागरों में ज्वार और भाटा का उत्पत्ति होती है। चंद्रमा और सूर्य की आकर्षण शक्तियों के कारण जो है सागरीय जल के ऊपर उठने पर गिरने पर जो है ज्वार भाटा कहते हैं, गिरना उठना जो है ज्वार भाटा कहलाता है। और चंद्रमा का सूर्य से समीप होने के कारण ज्वार उत्पादन उत्पादक बल सूर्य की अपेक्षा जो है ये दुगनी हो जाती है। अमावस्या एवं पूर्णिमा को उच्च ज्वार बनता है। ज्वार प्रतिदिन जो है ये दो बार आते हैं और ज्वार प्रतिदिन दो बार आते हैं, एक बार जो है चंद्रमा के आकर्षण से और दूसरी बार जो है पृथ्वी के अपकेंद्रीय बल के कारण आते हैं। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला है कि गूलर का फूल, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है?
गूलर का फूल की बात करें इसका सही अर्थ होगा दुर्लभ वस्तु, दुर्लभ वस्तु ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, कक्षा दस के छात्र ने अपना अनुपस्थिति दंड माफ करने के लिए जो प्रधानाध्यापक को पत्र लिखा है उस पत्र जो है किस वर्ग में आएगा? ये जो पत्र आएगा ये पत्र आएगा आवेदन पत्र में, आवेदन पत्र ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, कार्यालय आदेश में अधिकारी का हस्ताक्षर किस स्थान पर आएगा? कार्यालय आदेश में अधिकारी का हस्ताक्षर की बात करें ये जो आएगा ये नीचे दाहिनी ओर आएगा। अगला कि निम्नलिखित में से जो है निम्नलिखित में से पार्श्विक व्यंजन जो है ये कौन सी है? ये जो है ल जो कि पार्श्विक व्यंजन है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, प्रत्येक शब्द में कौन सा जो है उपसर्ग है? प्रत्येक शब्द की बात करें इसमें जो उपसर्ग है ये प्रति उपसर्ग है, प्रति जोड़ एक प्रत्येक होता है, तो इसमें प्रति ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, कोई द्रव ठोस पृष्ठ को गीला नहीं करता है यदि स्पर्श कोण कितना डिग्री होता है? तो इसमें स्पर्श कोण जो होगा ये 90 डिग्री से बड़ा होगा, तो जो है कोई भी द्रव ठोस पृष्ठ को गीला नहीं कर सकता है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर ऊष्मा के संचरण के लिए माध्यम आवश्यक है। इसमें जो माध्यम आवश्यक है ये है चालन और संवहन, ये दोनों जो है आवश्यक है, तो इसका right answer option number D हो जाएगा, ए और बी दोनों। विकिरणों के लिए जो कोई माध्यम आवश्यक नहीं होता है, जैसे कि निर्वात में सूर्य से चलने आने वाली विकिरणों जो है हम तक पहुंचती है। विकिरणों में जो है ऊष्मा प्रकाश के वेग से गमन करता है और विकिरण प्रकाश तरंगों की भांति जो है परावर्तन, अपवर्तन, ध्रुवण, विवर्तन तथा जो व्यक्तिकरण ये जो है सभी गुणों का पालन करता है। विकिरण को देखा नहीं जा सकता, यह जो केवल उष्मीय संवेदना उत्पन्न करता है। अगला कि कौन सा जो है गहन गुण होता है? गहन गुण की बात करें ये जो है अपवर्तनांक जो कि गहन गुण होता है, और अपवर्तनांक एक जो है गहन गुणधर्म है। आयतन, द्रव्यमान एवं भार ये जो है विस्तृत गुणधर्म है। आयतन किसी वस्तु द्वारा घेरे गया स्थान होता है और आयतन का मात्रक जो कि लीटर, वायरल या फिर गैलन होता है। एक लीटर में दस पर पावर माइनस तीन मीटर होता है और एक वायरल में एक सौ उनसठ लीटर होता है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी जो है गैस ये अणु गति सिद्धांत का अभिगृहित नहीं है। इसमें नहीं की बात करें तो ये जो है सभी अणुओं का चालन समान होना ये जो है नहीं है। बाकी सभी गैसों के अणुओं द्वारा घेरा गया आयतन नगण्य होता है, अणुओं का मध्य आकर्षण बल नगण्य होता है और अणुओं के मध्य संपघट प्रस्था होती है। अगला प्रश्न है कि यह दर्शाने के लिए एक सरल लोलक सरल आवर्त गति कर रहा है, यह मानना आवश्यक है कि होगा। इसमें जो होगा ये दोलन का आयाम कम होगा, दोलन का आयाम कम होगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, किसी तरंग का संचरण नियतांक भी कहलाता है। किसी तरंग का संचरण नियतांक जो है ये कोणीय तरंग संख्या कहलाता है। कोणीय तरंग संख्या ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और तरंग की आवृत्ति का मात्रक जो होता है ये हर्ज होता है, या फिर प्रति सेकेंड भी बोल सकते हैं। तरंग द्वारा जो तय की गई दूरी को तरंग दैर्घ्य कहते हैं और तरंग दैर्घ्य इसका जो एसआई मात्रक होता है ये मीटर होता है। अगला कि लेड का अपेक्षित घनत्व जो कि ग्यारह पॉइंट थ्री है, तो इसका जो है घनत्व एसआई मात्रक होगा। इसका घनत्व एसआई मात्रक जो होगा ये होगा ये होगा one point one three into ten to the power चार। इसका जो ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा ये ऑप्शन सी हो जाएगा। अपेक्षित घनत्व बराबर होता है किसी पदार्थ का घनत्व बटे जल का घनत्व। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी कथन जो है सही नहीं है। यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, इसमें जो गलत कथन होगा ये गलत कथन होगा, जब कोई कण अपने शुरुआती बिंदु पर लौटता है तो इसका जो विस्थापन ये शून्य हो जाता है। ये कथन जो है ये गलत है। बाकी विस्थापन अक्ष के मूल बिंदु के चुनाव से स्वतंत्र होता है। विस्थापन चल रही गई दूरी बराबर हो सकता है भी या फिर नहीं भी हो सकता है। विस्थापन बिंदुओं के बीच कण की वास्तविक गति की प्रकृति को जो नहीं बताता है। अगला प्रश्न है कि निर्वात में किसी पिंड को स्वतंत्रता पूर्वक गिरने की घटना जो है ये निम्न में से किस प्रकार की प्रकरण है। आ, ये जो प्रकरण है ये एक समान त्वरण की प्रकरण है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यदि वस्तु को निश्चित ऊंचाई से गिराया जाता है तो जो महत्तम ऊंचाई पर वेग का मान ये शून्य हो जाता है। जैसे वस्तु पृथ्वी की ओर बढ़ती है वेग का मान जो है ये बढ़ता है और पृथ्वी से टकराने के समय जो वस्तु का वेग ये महत्तम यानी अधिकतम हो जाता है। और वस्तु की ऊंचाई से गिरने से गुरुत्वीय त्वरण जो कि नियत रहता है, गुरुत्वीय त्वरण का मान जो होता है ये 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है और गुरुत्वीय त्वरण का मान ध्रुव पर जो है सबसे अधिक होता है। अगला, लैटिन भाषा में सदिश शब्द का आशय है। सदिश शब्द की बात करें तो इसका आशय जो होता है ये वाहक होता है, वाहक। ऑप्शन से इसका राइट आंसर हो जाएगा। सदिश को जो है तीर द्वारा निरूपित किया जाता है, जैसे कि सदिश ए पर पावर तीर टाइप के दिया हुआ रहता है। सदिश के तीर के पूछ जो है इसके परिणाम को बताता है कि जबकि सदिश का सिर उसके दिशा को बताता है। वेग, त्वरण, बल, आघूर्ण, कोणीय त्वरण, धारा घनत्व, विस्थापन, वेग, आवेग, ये सभी जो है सदिश राशियां हैं। सदिश राशियों के परिणाम और दिशा दोनों होते हैं। अगला कि ईस्वी सन शक संवत से जो है कितने वर्ष पीछे माना जाता है। ईस्वी की बात करें ये जो है शक संवत से, शक संवत से जो है ये अठहत्तर वर्ष पीछे माना जाता है, तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और शक संवत जो कि अठहत्तर एडी में कनिष्क ने चलाया था, शक संवत पर जो है राष्ट्रीय पंचांग आधारित है। विक्रम संवत जो कि संतावन बीसी में चलाया गया और गुप्त वंश के द्वारा जो है तीन सौ उन्नीस से बीस एडी में चलाया गया।
अगला प्रश्न है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का मुख्यालय ये जो कहाँ स्थित है? इसका मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय जो है लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है और इसकी स्थापना जो है अठारह सौ चौरानवे में लुसाने नामक स्थान पर हुआ था और यूएनओ में जो है इसका गठन 24 अक्टूबर 1945 को न्यूयॉर्क में हुआ था। इनके सदस्य देशों की कुल संख्या जो कि एक सौ तिरानवे है और दक्षिणी सूडान जो कि एक सौ तिरानवा देश बना है। पारस्परिक आर्थिक सहायता परिषद कोमेकॉन की बात करें, इसका जो मुख्यालय है ये मॉस्को में स्थित है। अगला है कि सूची एक को ये जो है सही सुमेलित नहीं है, कौन जो है सही सुमेलित नहीं है? नहीं की बात करें इसमें जो आ जाएगा ये दक्षिणी पश्चिमी वायु कमान का मुख्यालय जो कि मुंबई, ये गलत है। पूर्वी वायु कमान जो कि शिलोंग में स्थित है, मध्य वायु कमान जो कि इलाहाबाद में स्थित है, पश्चिमी वायु कमान ये जो है दिल्ली में स्थित है। और यहाँ पे बात करें, यहाँ पे बात करें दक्षिण, दक्षिण पश्चिम वायु कमान ये जो स्थित है ये गांधीनगर में स्थित है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि इनमें से किसकी तरंग दैर्ध्य जो है दीर्घतम होती है? दीर्घतम की बात करें तो इसमें जो है अवरक्त विकिरण की तरंग दैर्ध्य ये दीर्घतम होती है। अगला कि मानव कपाल में अस्थियों की कुल संख्या कितनी होती है? मानव के कपाल में अस्थियों की कुल संख्या जो होती है ये कुल संख्या आठ होती है, आठ, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। खोपड़ी में टोटल जो उनतीस अस्थियां होती है, इसमें से जो है आठ अस्थियां संयुक्त रूप से मनुष्य के मस्तिष्क में सुरक्षित रहती है। इस अस्थियों से बनी रचना को जो है कपाल कहते हैं। इनके अतिरिक्त जो है चौदह अस्थियां चेहरे को बनाती है और कान में जो है छः अस्थियां, दोनों हाथों को मिलाकर जो है साठ, जांघ में दो, टखना में चौदह, तलवा में दस अस्थियां होती है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला, भारत में किस प्रकार के वन सर्वाधिक विद्यमान है? भारत की बात करें, भारत में सर्वाधिक विद्यमान वन जो है ये उष्णकटिबंधीय पतझड़ है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये वन जो है भारत में उन भागों में पाए जाते हैं जहाँ जो वर्षा सौ से दो सौ सेंटीमीटर तक होता है। ये वन जो है गर्मी के प्रारंभ में ही अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। इन वनों में जो है साल, सागवान, शीशम, चंदन आदि आते हैं। अगला प्रश्न है कि जल स्रोतों में प्रदूषण निम्न कारण से बढ़ता है। इसमें प्रदूषण जो है ये पेस्टिसाइड्स से बढ़ता है, तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा पेस्टिसाइड, ये जो कीटनाशक है। अगला है कि बैक्टीरिया की एक प्रजाति जो कि समुद्री जल की सतह पर फैले पेट्रोलियम पदार्थों को जो विघटन कर अपना भोजन प्राप्त करता है और जो समुद्री जल को प्रदूषण से मुक्त करने में सहायता होता है। और ये है super bug, super bug option B इसका राइट आंसर जाएगा। और सुपर बग एक ऐसा सूक्ष्म जीव है जिस पर जो है एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स का प्रभाव नहीं पड़ता है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला है कि किस देश ने मार्च 2023 में 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवा शुरू किया है? ये किया है कोलंबिया के द्वारा। कोलंबिया ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। और फरवरी 2023 में कोलंबिया की सेना ने बारह सौ छियानवे महिलाओं के बैच को जो है भर्ती किया है। अगला कि पूर्ण स्वराज की घोषणा के बाद जो है प्रथम स्वतंत्रता दिवस ये कब मनाया गया?
प्रथम स्वतंत्रता दिवस जो है पूर्ण स्वराज के बाद ये मनाया गया था 26 जनवरी 1930 को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के अधिवेशन जो कि लाहौर में हुए थे, इसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा किया गया था। इसमें जो पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था और 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने का निश्चय लाहौर के कांग्रेस अधिवेशन में किया गया था। 26 जनवरी 1950 को संविधान को जो पूर्ण रूप से लागू करने का कारण यही है, ऐतिहासिक तिथि को याद रखने के लिए किया जाता है। अगला, ताशकंद किस देश की राजधानी है? ताशकंद की बात करें ये जो है उज्बेकिस्तान की राजधानी है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तुर्कमेनिस्तान की राजधानी अशगाबाद है और तजाकिस्तान की राजधानी दुशानबे तथा कजाकिस्तान की राजधानी ये अस्ताना है। अगला है कि ईसा मसीह को सूली पर किस दिन चढ़ाया गया था? ईसा मसीह को सूली पर जो है, सूली पर ये जो है कब चढ़ा, ये गुड फ्राइडे को चढ़ाया गया था। गुड फ्राइडे, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ईसाई धर्म के संस्थापक जो कि ईसा मसीह को माना जाता है और ईसाई धर्म का प्रमुख ग्रंथ जो कि बाइबिल है। ईसा मसीह को सूली पर रोमन गवर्नर पोंटियस द्वारा चढ़ाया गया था। अगला कि भारत की पार्लियामेंट का उद्घाटन जो है कब किया गया था? भारत की पार्लियामेंट का उद्घाटन की बात करें, ये जो उद्घाटन हुआ था ये 1927 में हुआ था। 1927 ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 18 जनवरी 1927 को वायसराय लॉर्ड इरविन ने संसद भवन का उद्घाटन किया था और नया संसद भवन का उद्घाटन जो कि 28 मई 2023 को प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया गया। 1927 को मद्रास में कांग्रेस का तैंतालीसवां अधिवेशन हुआ, जिसमें जो पूर्ण स्वाधीनता की मांग की गई थी। 27 दिसंबर 1911 को भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कलकत्ता अधिवेशन में सर्वप्रथम जो है राष्ट्रगान को गाया गया था। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला, कोशिका में राइबोसोम का क्या कार्य है? कोशिका में राइबोसोम की बात करें, इसका कार्य है प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कोशिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो है अंग्रेजी वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने जो है सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। राइबोसोम की खोज पाइल्डे के द्वारा किया गया था। राइबोसोम को जो है प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। राइबोसोम पर शोध के लिए जो है वेंकट रमन रामकृष्ण को रामकृष्णन को 2019 में नोबेल पुरस्कार, सॉरी 2009 में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है कि कौन सा बंदरगाह भारत में, भारत के जो पश्चिमी किनारे पर स्थित है? पश्चिमी किनारे पर ये जो है कांडला बंदरगाह स्थित है। कांडला ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कांडला बंदरगाह जो कि गुजरात में स्थित है। कांडला एक जो कि ज्वारीय बंदरगाह है। चेन्नई भारत का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह है। हल्दिया पश्चिमी बंगाल में बंदरगाह है। और कोचिन कोचिन जो है ये भारत का सबसे विस्तृत प्रांगण वाला बंदरगाह है। तुतीकोरिन जो कि बंदरगाह तमिलनाडु तट पर स्थित है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला, मैच शुरू करने के लिए कबड्डी की एक टीम में कम से कम जो है कितने खिलाड़ी आवश्यक हैं?
कम से कम जो है इसमें सात खिलाड़ी आवश्यक माने जाते हैं। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर जाएगा। वॉलीबॉल खेल में जो है ये प्रत्येक पक्ष में छः खिलाड़ी होते हैं। बेसबॉल खेल में प्रत्येक पक्ष में जो है नौ खिलाड़ी होते हैं। और फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी ये सभी में जो है प्रत्येक पक्ष में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। अगला है वॉलीबॉल में एक सेट कितने पॉइंटों का होता है? एक सेट जो है ये पंद्रह पॉइंटों का होता है। पंद्रह ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। वॉलीबॉल का जन्म जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ है। अगला प्रश्न है एच टी टी पी इसका जो है क्या तात्पर्य है? एच टी टी पी की बात करें इसका पूर्ण रूप जो हो जाएगा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो इसका right answer option number C हो जाएगा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और भारतीय परिषद। अगला कि भारत में स्वराज आंदोलन इसकी जो है शुरुआत कब हुआ था? स्वराज आंदोलन की बात करें इसकी शुरुआत जो है शुरू किया गया था, सॉरी स्वराज आंदोलन जो है इसकी शुरुआत मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा किया गया था। भारतीय परिषद एक्ट 1919 के उपबंध द्वारा जो है चुनावों में भाग लेने के विषय पर कांग्रेस पार्टी में मतभेद उत्पन्न हो गया और मोतीलाल नेहरू सी आर दास के नेतृत्व में स्वराज पार्टी की स्थापना किया गया, जिसका उद्देश्य था चुनावों में भाग लेकर सदन के अंदर जाकर ब्रिटिश सरकार के वास्तविक रूप को उजागर करना। और 1923 में जो है ये स्वराज दल की स्थापना हुई थी। अगला है कि पालघाट निम्नलिखित में से किन राज्यों से जो है जोड़ता है? पालघाट की बात करें ये जो जोड़ता है पालघाट ये केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा केरल और तमिलनाडु। पालघाट जो कि कोयम्बटूर एवं कोच्चिन के बीच संपर्क मार्ग है। थालघाट जो कि नासिक एवं मुंबई के बीच स्थित है। भोरघाट जो कि मुंबई और पुणे के बीच स्थित है। अगला प्रश्न पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को ये जो है किस नदी के तट पर पराजित किया था? ये पराजित किया था नर्मदा नदी के तट पर। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और हर्षवर्धन जो कि छह सौ उनतीस ईस्वी में बल्लभी पर विजय प्राप्त किया। पुलकेशिन द्वितीय जो कि चालुक्य वंश के महानतम शासक थे। ऐहोल अभिलेख जो कि पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। गोदावरी नदी जो कि नासिक से निकलती है। अगला पूरा पाषाण युग। अगला प्रश्न है कि पूरा पाषाण युग की सबसे बड़ी उपलब्धि है। इसकी सबसे बड़ी उपलब्धि अग्नि की खोज है। चाक का प्रयोग, धातु के प्रयोग तथा जो अस्थायी जीवन नवपाषाण काल में प्रारंभ हुआ। मध्य पाषाण को जो है सूक्ष्म औजारों का काल माना जाता है और मानव द्वारा बनाया जाने वाला प्रथम औजार जो कि कुल्हाड़ी था, जिसका उल्लेख जो है पूरा पाषाण काल में मिलता है। अगला कि धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी जो है ये दोमट मिट्टी है, दोमट ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जलोढ़ मिट्टी जो कि दोमट मिट्टी उर्वरता की दृष्टि से जो है काफ़ी अच्छी मानी जाती है। इसमें जो है धान, गेहूं, मक्का, तिलहन, दलहन, आलू आदि की खेती ये जो है अच्छे ढंग से होती है। धान की खेती उष्ण आर्द्र कटिबंध जो कि वर्षा इसमें डेढ़ सौ से दो सौ सेंटीमीटर, तापमान जो है बीस से सताईस डिग्री तक, दोमट मिट्टी का जो होना उत्तम माना जाता है। और काली मिट्टी कपास के लिए, लाल मिट्टी जो है कहवा के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। अगला कि भारत में वर्षाहीन खेती ये जो है विस्तीर्णता से प्राप्त होती है, ये प्राप्त होती है कन्नड़ मैदानों से। कन्नड़ मैदान ऑप्शन है इसका राइट आंसर जगह। और कन्नड़ का मैदान जो है ये कर्नाटक राज्य में स्थित है। कोरोमंडल जो कि भारत का पूर्वी तट है। दक्कन क्षेत्र लावा मैग्मा निर्मित मैदान है। पंजाब का मैदान जो कि नदी निर्मित मैदान है। अगला, भारत में मसालों की खेती के लिए सबसे उपयुक्त जलवायु का प्रकार है। इसमें सबसे उपयुक्त जलवायु का प्रकार जो है ये है गर्म और आर्द्र। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत विश्व का सबसे अधिक जो है मसालों उत्पादन करता है। केरल राज्य में सर्वाधिक छोटी इलायची का उत्पादन होता है। काली मिर्च को जो है यूनानी के प्रिय होने के कारण यवन प्रिय भारतीय साहित्य में कहा गया है। भारत सहित ये जो है दक्षिणी पूर्वी एशियाई सब मसालों के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र भारत को माना जाता है। अगला कि मानव निर्मित प्रथम कृत्रिम रेशे थे। मानव निर्मित प्रथम कृत्रिम रेशे जो है ये रेयॉन थे। रेयॉन ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेलुलोज से बने कृत्रिम रेशे को रेयॉन कहते हैं और रेयॉन जो है रासायनिक दृष्टि से सूत के समान होता है। नायलॉन जो कि एमाइड रेखों का उदाहरण है। पॉलिएस्टर जो कि एस्टर समूह से बनता है। अगला, आज़ादी का अमृत महोत्सव और जो है हिंदी की प्रगति यात्रा, ये नामक पुस्तक के लेखक कौन है? आज़ादी की अमृत महोत्सव और हिंदी की प्रगति यात्रा, इसके लेखक जो है ये डॉक्टर मुनि राव सकलानी है। डॉक्टर मुनि राव सकलानी ऑप्शन इसका राइट आंसर जगह। अगला प्रश्न है कि भारत में किस राज्य के राज्यपाल जो कि संवैधानिक स्थिति क्या है? आ, किसी राज्य के राज्यपाल की संवैधानिक स्थिति भारत में जो है आ, ये स्थिति है केंद्रीय सरकार के प्रतिनिधि। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और राज्यपाल का पद उल्लेख जो है संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन में है। राज्य के कार्यपालिका का प्रमुख राज्यपाल होता है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला, उर्वशी काव्य जो है किस कवि की रचना है? उर्वशी की बात करें, ये जो है उर्वशी और ये रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। कुरुक्षेत्र उर्वशी रामधारी सिंह की कृति है। रामधारी सिंह दिनकर को जो है उर्वशी काव्य के लिए उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। उर्वशी वैदिक काल की सबसे प्रसिद्ध परी थी। महादेवी वर्मा ने जो है यामा पुस्तक लिखी थी और कामायनी जो कि जयशंकर प्रसाद की पुस्तक है। भारत भारती मैथिली शरण गुप्त की कृति है। अगला प्रश्न है कि भारतनाट्यम ये जो किस राज्य की प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? भारतनाट्यम जो कि तमिलनाडु की प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर जाएगा तमिलनाडु। आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य जो कि घंगटा मर्दा है, कुम्मी है, सिद्धि मधुरी। कर्नाटक का लोक नृत्य यक्षगान, कुनीता, कर्णा, लांबी। और आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य जो कि कुचिपुड़ी है। ओडिसी जो है उड़ीसा का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। अगला कि आहार नाल सामान्यतः जो है बड़ा होता है। आहार नाल की बात करिए, ये जो सामान्यतः बड़ा होता है ये मांसाहारियों में होता है, मांसाहारियों। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और उत्पाद जो है हरे पौधे होते हैं। अगला है कि बीजों को अच्छी तरह परिरक्षित रखा जा सकता है? बीजों को अच्छी तरह परिरक्षित रखा जो जा सकता है ये ठंडे और शुष्क अवस्थाओं में रखा जा सकता है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि जैन परंपरा के अनुसार कौन जो है अंतिम से एक पूर्व तीर्थंकर माने जाते हैं? जैन जैन में जो है टोटल चौबीस तीर्थंकर थे और एक कम जो है ये तेईसवें थे, तेईसवें जो है पार्श्वनाथ थे। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर जगह पार्श्वनाथ, और चौबीसवें जो कि अंतिम महावीर स्वामी थे। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस स्रोतों के अनुसार जो है कहा जाता है कि अशोक ने श्रीनगर शहर को बनाया था? श्रीनगर शहर को बनाया था अशोक, ये जो है कल्हण की राजतरंगिणी में कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध को माना जाता है, जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव को माना जाता है। कल्हण की राजतरंगिणी पुस्तक जो कि ग्यारह सौ उनचास ईस्वी में लिखी गई थी, कल्हण की राजतरंगिणी पुस्तक जो कि भारत की प्रथम ऐतिहासिक पुस्तक है। राजतरंगिणी में जो है कश्मीर को प्राचीन इतिहास लिखी है। अगला है कि अकबर के शासनकाल में विद्वानों के एक समूह में जो है भारत का संस्कृत में फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था। इस फारसी संस्करण को क्या कहते हैं? इस फारसी संस्करण को जो है रज्मनामा कहा जाता है। रज्मनामा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि लेप्चा जनजाति ये जो मुख्यतः कहाँ निवास करती है? लेप्चा की बात करें, लेप्चा जो है ये सिक्किम में निवास करती है। सिक्किम ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मेघालय में जो है हमार, गारो, खासी, मिकिर जनजातियाँ पाई जाती है। मिजोरम की लोखल, पाकी, माता, मिजो ये सभी जनजातियाँ मिजोरम में। अरुणाचल प्रदेश में अप, आपातानी, डाफला, खामपति, अक्का ये सभी जो अरुणाचल प्रदेश की जनजातियाँ हैं। अगला कि यूथ वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप की रिकवर्स कैटेगरी में जो है गोल्ड जीतने वाली पहले भारतीय कौन बने हैं? इसमें पहले भारतीय जो बने हैं ये पार्थ सालुंखे, पार्थ सालुंखे ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्राचीनतम भारतीय विश्वविद्यालय के अवशेष जो है में है। प्राचीनतम भारत भारतीय विश्वविद्यालय के अवशेष की बात करें, इसका अवशेष जो है आ, ये है तक्षशिला में। तक्षशिला ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तक्षशिला में चाणक्य शिक्षक के रूप में भी जो है कार्य किए हैं। तक्षशिला में चाणक्य। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो कि कुमार कुमार गुप्त फर्स्ट के द्वारा ये जो है पाँचवीं शताब्दी में किया गया। नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त जो बख्तियार खिलजी के द्वारा किया गया था। बख्तियार खिलजी को Bihar बंगाल में मुस्लिम राज्य के संस्थापक के रूप में माना जाता है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला निम्नलिखित में से व्यक्तियों में से जो है किसने 1943 में सुभाष चंद्र बोस को 1943 में सुभाष चंद्र बोस को 1943 में सुभाष चंद्र बोस को जो है सिंगापुर में आईएनए बनाने में सहायता की। ये जो बनाने में सहायता किए थे ये कैप्टन मोहन सिंह किए थे। कैप्टन मोहन सिंह ऑप्शन बी इसका राइट आंसर जाएगा। आईए मतलब आज़ाद हिंद फौज, ये जो प्रथम डिवीजन, इसका गठन 1 सितंबर 1942 ईस्वी को कैप्टन मोहन सिंह के नेतृत्व में किया गया था और इसकी स्थापना का श्रेय जो है रास बिहारी बोस को जाता है।
अगला प्रश्न है कि अन्ना मलाई की पहाड़ियाँ, इलायची की पहाड़ियाँ और पालनी पहाड़ियाँ मिलती है। ये तीनों पहाड़ियाँ जो है ये मिलती है अन्नाई मलाई में। अन्नाई मलाई ऑप्शन इसका राइट आंसर जाएगा। दक्षिण भारत का सबसे ऊंची चोटी जो कि अन्नाई मुड़ी है और नीलगिरी की पहाड़ियाँ जो कि तमिलनाडु में स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित आदिवासी समुदाय में सबसे जो है कौन सा निग्रिटो प्रजाति है? निग्रिटो प्रजाति की बात करिए जो है सेमांग है। सेमांग ऑप्शन इसका राइट आंसर जाएगा। इस प्रजाति की त्वचा का रंग जो है लाल से लेकर काला तथा जो कत्थई होता है। इसकी औसत ऊंचाई जो कि एक सौ अंठावन सेंटीमीटर होती है। अगला कि अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय जो है चित्तौड़ का शासक कौन था? चित्तौड़ का शासक जो है उस समय ये राणा रतन सिंह था। राणा रतन सिंह ऑप्शन बी इसका राइट आंसर जगह। और चित्तौड़ का शासक राणा रतन सिंह थे। मलिक काफूर को जो है हजार दिनारी भी कहा जाता है। अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण के समय जो देवगिरी का शासक था। अगला प्रश्न है कि उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष ये जे बी कृपलानी थे। जे बी कृपलानी ऑप्शन इसका राइट आंसर जगह। उन्नीस सौ छियालीस में मेरठ के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता जे बी कृपलानी के द्वारा किया गया था। और जवाहरलाल नेहरू जो कि उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर का कांग्रेस का अध्यक्षता किए थे। राजेंद्र प्रसाद उन्नीस सौ चौंतीस में बई में बम्बई में कांग्रेस की अध्यक्षता किए थे। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला निम्नलिखित में से कौन जो भारतीय नियोजन का एक उद्देश्य नहीं है? इसमें नहीं की बात करें तो ये जो जनसंख्या वृद्धि जो कि भारतीय नियोजन का एक उद्देश्य नहीं है। इसका मुख्य उद्देश्य औद्योगिकरण वृद्धि, आत्मनिर्भरता और रोजगार सृजन। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। भारत का जनसंख्या जो है चीन से अधिक हो गई है। भारत में संरचनात्मक बेरोजगारी सबसे जो है अधिक माना जाता है। अगला विधानसभा की अध्यक्षता कौन करता है? विधानसभा की अध्यक्षता की बात करिए जो है विधानसभा अध्यक्ष करते हैं, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर जगह। और विधानसभा अध्यक्ष विधानसभा के कार्यवाही के संचालन करते हैं। किसी राज्य के विधानसभा में कोई भी विधेयक जो है ये धन विधेयक है या फिर नहीं, यह जो अंतिम रूप से प्रमाणित विधानसभा अध्यक्ष ही करते हैं। तो ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला है कि शुद्ध वर्तनी ज्ञात कीजिए। स्वास्थ्य जो है इसमें कौन सा है सही? सही की बात करें तो ये जो है ऑप्शन बी स्वास्थ्य इस प्रकार से सही है। अगला है कि अच जोड़ अंत, अच अंत की बात करें इस संधि से जो बना शब्द बनेगा ये अजंत बनेगा, अजंत ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला दिए गए वाक्यों में कीर्तिवाच्य वाक्य जो है ज्ञात करना है। इसमें कीर्ति वाक्य वाच्य जो हो जाएगा ये दीपक से उसके द्वारा नहीं रोया जाता, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि दिए गए मुहावरे का सही अर्थ ज्ञात करना है। इसमें सही अर्थ जो गुण गाना, गुण गाना का अर्थ हो जाएगा तारीफ करना, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि दिए गए वाक्यों में उचित स्थान पर विराम चिन्ह ज्ञात कीजिए। दादाजी मुझे खेल प्रतियोगिता के लिए चुना लिया, चुन लिया गया है। इसमें जो सही प्रतीक चिन्ह होगा, ये सही प्रतीक चिन्ह होगा ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न है आकस्मिकता निधि, इसका जो है इसको राष्ट्रपति कैसे व्यय कर सकता है? इसे जो है राष्ट्रपति के द्वारा ये संसदीय स्वीकृति से पूर्व कर सकता है। अनुच्छेद दो सौ छियासठ में समेकित या संचित निधि से संबंध है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ जो है इसमें आकस्मिक निधि का गठन करने की शक्ति संसद को दी गई है। असमय आसम आकस्मिकता निधि से जो है प्राप्त धनराशि से सरकार संकट के समय जो है मदद करती है। अगला है कि अवमूल्य का अर्थ है। अवमूल्य की अर्थ की बात करें, इसका अर्थ जो होता है, इसका अर्थ होता है अपने देश की मुद्रा की विनिमय दर की कमी, विनिमय दर में कमी। मुद्रा के अवमूल्यन के द्वारा जो है सरकार जानबूझकर विदेशी मुद्रा की तुलना में मुद्रा का मूल्य कम दे, कर देती है। अवमूल्यन के द्वारा जो निर्यात बढ़ाना और आयात को कम करना होता है। अवमूल्यन के द्वारा जो है व्यापार को अनुकूलन बनाना जो है सरकार चाहती है। अगला प्रश्न है कि व्याकरण ग्रंथ ये जो अष्टाध्याय की रचना कौन किए थे? व्याकरण ग्रंथ जो कि अष्टाध्याय, इसके रचनाकार जो है, इसके रचनाकार ये पाणिनि है। अष्टाध्याय के रचनाकार ये पाणिनि को माना जाता है। सांख्य दर्शन भारत का प्राचीनतम दर्शन है। कपिल जो है सांख्य दर्शन के जनक माने जाते हैं। अगला है कि पंचानवे सौ चौरासी में अगली बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या है। इससे पहले नौ हज़ार पाँच सौ चौरासी से पहले अगली बड़ी पूर्ण संख्या कौन हो जाएगी? ये जो हो जाएगी, ये हो जाएगी छियानवे सौ चार, छियानवे सौ चार जो कि अंठानवे का अभिष्ट वर्ग संख्या है। अगला है कि पाँच हज़ार दो सौ चौदह रुपये ए बी सी में बांटे गए, जिसमें से जो है ए बी से पच्चीस परसेंट अधिक और सी जो है ये और सी से बीस परसेंट अधिक पाता है, तो ए का मिलेगा, ए को जो मूल्य मिलेगा ये ए को मूल्य मिलेगा उन्नीस सौ अस्सी रुपया। मैथ का सारा प्रश्न आप लोग कॉपी पे खुद से सॉल्व कर लीजिएगा। अगला लॉग दस हज़ार का मान है। लॉग दस हज़ार की बात करें, इसका मान जो हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा, ये हो जाएगा चार। अगला है, इसे जो है हल करना है, इसका मैं राइट आंसर बताता हूँ, आप लोग खुद से बना लीजिएगा। इसका राइट आंसर जो आ जाएगा ये दो आ जाएगा। अगला है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी जिससे जो है छः सौ नब्बे और आठ सौ पचहत्तर को भाग देने पर शेषफल जो है दस तथा जो है पच्चीस हो। इसका राइट आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन ए एक सौ सत्तर हो जाएगा। अगला एक आयत की लंबाई और चौड़ाई में जो है दो सौ परसेंट की वृद्धि करने पर आयत के क्षेत्रफल में कितना प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी? इसमें जो है दो सौ परसेंट वृद्धि करने पर इसके क्षेत्रफल में जो है ये आठ सौ परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। अगला चीनी के भाव में जो है साठ परसेंट की वृद्धि किए जाने पर एक गृहिणी को चीनी की खपत कितने प्रतिशत कम कर देनी चाहिए कि इस मद में खर्च ना हो बढ़ पाए? इसमें जो कमी करनी चाहिए ये कमी करनी चाहिए सैंतीस पॉइंट फाइव परसेंट। अगला कि रवि की आय दस परसेंट कम कर दी जाती है तो उसकी आय को पहले जितना लाने के लिए कितना प्रतिशत की वृद्धि करनी पड़ेगी? इसमें जो वृद्धि करनी पड़ेगी ये करनी पड़ेगी ग्यारह पूर्णांक एक बटे नौ परसेंट की। अगला कि तीन सौ एक तथा जो तीन सौ बीस के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? इन दोनों के बीच जो अभाज्य संख्याएं हैं ये टोटल है चार। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति दस रुपये में ग्यारह की दर से वस्तु खरीदी और ग्यारह रुपये में दस की वस्तु से जो है ये बेच देता है, तो इसमें जो है लाभ परसेंट कितना होगा? इसका जो लाभ परसेंट होगा ये होगा इक्कीस परसेंट। इसमें पी परसेंट बराबर होता है। और अगला प्रश्न है कि लाल मिट्टी का रंग लाल किसके कारण होता है? लाल मिट्टी का रंग लाल जो है आ, लाल ये होता है, ये लोहा के कारण होता है। लोहा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और लाल मिट्टी में जो है आयरन एवं सिलिका की बहुलता होती है। शैलों के टूट फूट से निर्मित होने वाली इस मिट्टी को गहरी लाल लेटेराइट, सफ़ेद लेटेराइट, भूमिगत जलवायु लेटेराइट के रूप में जो विकृत वर्गीकृत किया जाता है। लाल मिट्टी जो कि अम्लीय प्रकृति की मिट्टी होती है, ये सारे पार्ट आप लोग याद रखिएगा। और लाल मिट्टी में जो है नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होती है। अगला कि भारत में इस्पात का वास्तविक अर्थों में प्रथम कारखाना जो है कहाँ स्थापित किया गया था? इसका प्रथम कारखाना जो है ये जमशेदपुर में स्थापित किया गया था। जमशेदपुर ऑप्शन भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जे जे आर डी टाटा द्वारा जो है उन्नीस सौ सात में जमशेदपुर में टाटा एंड स्टील कंपनी की स्थापना किया गया था। टिस्को द्वारा जो है उन्नीस सौ तेरह में इस्पात का उत्पादन शुरू हो गया था। अगला है कि ट्रांसलेशन बनाना है, the examination go the examination is going on, इसका जो सही ट्रांसलेशन हिंदी होगा आ, ये होगा परीक्षा जारी है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि which the following word for the for a new word by adding a appropriative prefix. Pre का जो प्रीफिक्स होगा आ, ये होगा आ, ये हो जाएगा प्रिम्पसन, प्रिम्पसन ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला कि transfer the given sentence into affirmative. Note what a coward what of fleet from his dirty. इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ये ऑप्शन ए हो जाएगा, only a coward what fee flee from the dirty. अगला प्रश्न है कि फिल इन द ब्लैंक्स खाली स्थान में सुटेबल करना है वर्ड को। God grant your God grant you a long life, इसका जो खाली स्थान पे भराएगा ये मे भराएगा, may may God grant you a long life. अगला प्रश्न है कि synonyms of the word given below. Crude का करेक्ट साइनोनिज्म जो हो जाएगा, क्रूड मतलब होता है कच्चा, इसका साइनोनिज्म जो हो जाएगा uh, ये अनरिफाइंड हो जाएगा, अनरिफाइंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड आज के इस वीडियो में हमने जो है टोटल सौ प्रश्न थे और सभी प्रश्न को जो है डिटेल के साथ कवर कराया है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। आप लोगों को कमेंट में ये बताना कि वीडियो कैसी लगी और आपने जो है आज के इस प्रैक्टिस सेट में कितने स्कोर किए और आप जो है और आपको कौन से बुक का वीडियो चाहिए ये भी जो है आपको कमेंट में ज़रूर जवाब देना है। तो चलिए फ्रेंड अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।